सो दोस्तों यह Samsung Galaxy A52 4G लेकिन आज मैं आपको बताऊंगा Galaxy A52 5G mobile phone के बारे में आपको पता होगा कि A52 A72 4G variant को कुछ दिनों पहले ही इंडिया की Tech Market में ओफिसरी लॉंच किया गया है क्योंकि A52 5G smartphone इंडिया की BIS site के उपर लिस्ट हो गया है इसका मतलब दोस्तों मैं आपको बता दूगा अगर नहीं पता तो कोई भी जबी smartphone BIS site को उपर लिस्ट होता है तो इसका मतलब वो इस smartphone एक से देड़ महिने में definitely इंडिया की Tech Market में अंदर लॉंच कर दे जाता है तो आज मैं आपको बताऊँगा Galaxy A52 5G के स्पेस के सर्प्राइज कब तक की smartphone आपको इंडियन Tech Market में देखने को मिल जाएगा सभी जानकारी आज की स्वीड़ में देने वाले हो तो हे गाईस मेरा नाम है अंकुर आठी और आप देख रहे है फाल्तु टेक अगर आप चैनल पन नहीं है तो चैनल के सब्सक्राइब जरूर करें और कॉंटेंट अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक भी जरूर कीज़ेगा सबसे पहले हम बात करते हैं मुबाइल फोन की डिजाइन से यहां आपको रियर साइड पर कोर्ड कैमेरे के सेट अप देखने को मिल जाएगा पॉलिकार्मिनेट का बैक मिलेगा लेकिन जो बिल्ट क्वाल्टी होगी वह आपको काफी अच्छी देखने को मिलेगी यानि कि खलका स्मार्टफोन यह रहने वाल है सिलिक स्मार्टफोन यह रहने वाल है डिजाइन में आपको कोई बांतर देखने को नहीं मिलेगा जो A52 4G पर डिजाइन दिया गया था सेम वही 5G पर भी डिजाइन दिया जाएगा औरूल डिजाइन के मामले में इस्मार्टफोन एकदम मस्त रहने वाला है फ्रेंट साइज की बात करे तो लगबख 6.5 इंच की डिस्पेली मिलेगी जो आएगी Full HD Full HD के युजिलेशन के साथ यहाँ पर आपको Super AMOLED पैनल के साथ 120 हर्ट रिफ्रेस रेट भी देखने को मिलने वाला है 4G variant पर आपको 90 हर्ट रिफ्रेस रेट दिया गया था लेकिन 5G variant पर आपको 120 हर्ट रिफ्रेस रेट देखने को मिल जाएगा और सेंटर पर एक पंचोल कटाउट दी जाएगी जो बहुत ही छोटी सी रहने वाली है जिसका अंदर आपको Selfie Camera मिलने वाला है तो अरूल देखा जाए तो डिस्पेली के मामले में इस स्मार्टपून काफी अच्छा होगा कैमरी की तरफ नजर डाले तो 64 Megafixel का Primary Camera होगा 8 Megafixel का Wide Angle Sensor 5 Megafixel का Depth Sensor और 5 Megafixel का Macro Sensor होगा कैमरी में कोई भी डिफ्रेंस नहीं मिलेगा 32 Megafixel का Selfie Camera मिलेगा तो इसका मतलब दोस्तों आपको बताने की जरुवत नहीं आपको पता होगा की Samsung के कैमरी कितने अच्छे होते है A52 5G पर आपको काफी अच्छे कैमरी देखने को मिल जाएगे यहाँ पर आप 4K में 30fps पर भी वीडियो रिकोडिंग कर सकते हो A52 5G का पारफुल प्रोसेसर ADN 619 का GPU देखने को मिलते है काफी अच्छी परफोमेंस ले सकते हो अगर आप गेम खेलना पसंद करते हो तो A52 5G आपको काफी अच्छी गेमिंग परफोमेंस देने वाला है SD कार्ड के डेडिकेटेड सुरूट भी दिया गया है यहां पर आपको एक लेटेस्ट यॉआई यहां पर आपको वाटर रेजिस्टेंस जाने कि IP68 की वाटर रेजिस्टेंस रेटिंग भी आपको देखने को मिलने वाली है जो काफी अच्छी बात होगी 3.5 mm को ओडिया जाएगा तो देखा जाए तो गलेक्सी लेकिन अब आप लोगों के मन्य में कोर्सान उट रहे होगा कि आखिरगार एफिप्टी तु फाइब जी किस किमत के अंदर लॉंच के जाएगा तुम्हें आपको बता दू कि यह स्मार्टपॉन हो सकते है करीब 30,000 के असपास लॉंच क्योंकि 4G वारियेंट यह आपको 26 20,000 रुपी के असपास मिलते है तो ऐसे में जो 5G वारियेंट होगा डेफिनेटली 4G से ज्यादा प्राइज में आएगा तो मानकर चलिए कि स्मार्टपॉन को आपको 25 से 30,000 के बीच में देखने को मिल सकते है प्राइज अभी कुछ भी फिक्स नहीं हो तो लॉंच होने के बाद ही पता चल पाएगा आपके वीडियो कैसे लेगी मुझे कमेंट करके जरूर बताए अगर आपके कुछ भी क्वेरिज है तो आप मुझे इंस्ट्रागाम पर डियम कर सकते हो मैं आपकी तुरंत रिप्र आई करने की कोशिस करूँगा तो चेलिए गारी वीडियो में फिर मुलाकात होगी तब तक के लिए काटा बाई बाई